कई बार ऐसा होता है कि कोई आपको वाईफाई कनेक्ट करके आपके फ़ोन में दे देता है, लेकिन पासवर्ड नहीं बताता। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि आप कैसे अपनी समझदारी से इस पासवर्ड को पता कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वीडियो को सेव करना है और वीडियो को आखिर तक देखने के बाद फॉलो ज़रूर कर लेना। चलो बताती हूँ आपको ये शानदार ट्रिक।
सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में जाना, नेटवर्क और इंटरनेट पर क्लिक कर देना। यहाँ पर आपको वो वाईफाई शो होने लगेगा जो अभी आपके फ़ोन में कनेक्टेड है, उस पर क्लिक कर देना। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे। जो भी वाईफाई कनेक्टेड है उसके सामने ये जो साइन दिख रहा है इस पर क्लिक करना। अब आपके सामने तीन ऑप्शंस हैं, फॉरगेट, डिस्कनेक्ट और शेयर। शेयर पर क्लिक कर देना। आपको यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब आपको प्ले स्टोर से क्यूआर और बार कोड स्कैनर इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में पहले से स्कैनर है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर आप गूगल लेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करने के लिए। मैंने इस ऐप को ओपन कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर उस इमेज को आपको स्कैन करना है, उस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है जो आपने थोड़ी देर पहले स्क्रीनशॉट लिया है। और उसके बाद इसके बाद आपके सामने इस वाईफाई की पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और यहाँ से आप पासवर्ड भी इसका देख सकते हो।
जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा।